जो अपने आप को पढ़ सकता है वो दुनिया से कुछ भी सीख सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं Rajendra Choudhary अपने यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ। देखो दस कोण अपन ने पढ़ लिए थे, आज ग्यारहवीं नंबर का कोण पढ़ेंगे। आज कोण को ख़त्म करेंगे और अगले वाले वीडियो में अपन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो इन जो भी कोण है इनको अच्छे से रिवाइज कर लेना और क्वेश्चनों में ये कैसे अप्लाई होते हैं वो क्वेश्चनों में अप्लाई करके अपन क्वेश्चनों को सोल्व करेंगे। चालीस से पचास क्वेश्चन इस चैप्टर से करवाएंगे line एंड angle से, तो पूरा क्लियर हो जाएगा ये आपको, ठीक है। वैसे आपको याद वहीं पे हो जाएगा, जहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे वहीं पे ये याद हो जाएगा, लेकिन फिर भी एक बार देख के आना ज़रूरी है, ठीक है। तो ग्यारहवीं नंबर का कोण देखो, संगत कोण, crossponding angle. कौन सा एंगल हो गया? Crossponding angle. देखो crossponding angle किसे कहते हैं, ये दो समांतर रेखाएं ए और बी, सी और डी, और ये एक ट्रांसफर ट्रांसवर्सल line हो गई ई और एफ, ये क्या है? ट्रांसवर्सल line है। तो देखो ये वाला कोण इस वाले कोण के समान होता है, जैसे कोण एक और ये कोण दो, तो कोण एक बराबर कोण दो हो गया, ये वाला कोण तीन हो गया और ये वाला कोण चार हो गया, तो कोण तीन बराबर कोण चार, ठीक है। ऐसे ही इधर होगा, ये हो गया अपना पाँच और ये हो गया छः, तो कोण पाँच बराबर कोण छः, और ये सात और ये कौन सा हो गया आठ, तो कोण सात बराबर कोण सात बराबर कोण आठ। ये कौन सा कोण होता है? संगत कोण, crossponding angle. देखो एक किसके बराबर होगा? दो के, ऊपर वाली line का ऊपर वाला और नीचे वाली line का ऊपर वाला। ये कौन से कोण होते हैं? ये संगत कोण होते हैं और आपस में कैसे होते हैं? बराबर होते हैं। ऊपर वाली line का नीचे वाला और नीचे वाली line का नीचे वाला, ये कौन से कोण है? ये संगत कोण है और ये आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं, ठीक है। उतारो इसको। देखो लास्ट angle है अपना आसन्न कोण, एडजेसेंट angle.
एडजेसेंट angle, आसन्न कोण। आसन्न कोण किसे कहते हैं? देखो ये ट्रांसवर्सल line है और ये दो अपनी क्या हो गई, समांतर रेखाएं। तो ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों अंदर के कोण है, तो वो कौन से कोण होंगे, आसन्न कोण। जैसे ये एक हो गया और ये दो हो गया, तो कोण एक प्लस कोण दो, इनका योग हमेशा 180 डिग्री होता है। आसन्न कोणों का योग हमेशा कितना होता है, 180 डिग्री। देखो संगत कोण और आसन्न कोण में कंफ्यूज नहीं होना है। संगत कोण कौन से थे, ऊपर वाली line का ऊपर वाला, नीचे वाली line का ऊपर वाला, ये वाला कोण और ये वाला कोण, ये आपस में बराबर थे, ये वाला और ये वाला। लेकिन इसमें आसन्न कोण में है ना, जो अंदर के दोनों कोण हैं, ये वाला कोण और ये वाला कोण, और इनका योग हमेशा कितना होता है, 180 डिग्री। ऐसे इधर हो जाएंगे, ये तीन और ये चार, तो कोण तीन प्लस कोण चार बराबर क्या होगा, 180 डिग्री। इनमें कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे अपने है ना angle ख़त्म हो गए। अब एंगलों से अपन क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, इनको अच्छी तरीके से रिवाइज करना है और अच्छी तरीके से पढ़ना है, प्रॉपर नोट्स बनानी है। मैं गारंटी दे रहा हूँ कि स्टेट लेवल की एग्ज़ाम और सेंट्रल लेवल की जैसे एसएससी, इन बड़े एग्ज़ामों में भी जो अपन क्वेश्चन करेंगे ना, उसी में से देखने को मिल जाएंगे आपको, ठीक है। और इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। इतना अच्छे तरीके से Geo-metry पढ़ा रहा हूँ आपको, आप तो केवल इनके प्रॉपर नोट्स बनाओ और रिवाइज करते रहो। और practice makes a man perfect, practice आदमी को परफेक्ट बनाती है। आप प्रैक्टिस करते जाना है। जितने भी क्वेश्चन, वैसे तो मैं करवा रहा हूँ यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा करवा दूंगा, Geo-metry से आपको 500 से 600 क्वेश्चन करवा दूंगा, लेकिन फिर भी आपको प्रैक्टिस करते रहना है, कॉन्सेप्टों को रिवाइज करते रहना है। Thank you.